हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है IT fighter YouTube channel में। तो आज आपके लिए हम इम्पोर्टेंट अपडेट लेकर आए हैं 110 AITT exam से रिलेटेड। तो वीडियो को अंत तक देखना है और जो बच्चे 111 बैच में उनके लिए भी हम इम्पोर्टेंट अपडेट बताएंगे, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो जो बच्चे 110 का रजिस्ट्रेशन नहीं दे नहीं कर पाए थे किसी कारणवश, तो उन बच्चों के लिए यहाँ पर रजिस्ट्रेशन ओपन किया गया है। किस प्रकार से रजिस्ट्रेशन करना वो भी हम आपको बताएंगे। साथ ही साथ जो 111 बैच का है उनको भी हम क्लियर कर देते हैं। तो हम यहाँ पे फ्रेंड्स आपको क्लियर कर दें कि जो बच्चे 15 अप्रैल के पहले ट्रेनिंग कंप्लीट कर रखे हैं उन्हीं बच्चों को यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करने को मौका मिल रहा है। जिन बच्चों ने 15 अप्रैल के बाद अप्रेंटिसशिप कंप्लीट किया है तो वो बच्चे 111 बैच में आते हैं और 111 बैच वालों स्टूडेंट्स के लिए अभी यहाँ पर रजिस्ट्रेशन के लिए अभी फॉर्म नहीं आया। जैसा कि यहाँ पे लिखा हुआ registration second round 110 AITT is now open. तो 110 बच्चे कौन से बैच के होंगे? वो जिनकी अप्रेंटिसशिप 15 अप्रैल के पहले ख़त्म हुई है वो 110 बैच में आएंगे, ठीक है। तो 15 अप्रैल के पहले जिनकी ट्रेनिंग कंप्लीट हुई है उनको रजिस्ट्रेशन 8 नवंबर तक यहाँ पे कंप्लीट करना है, ठीक है। अब किस प्रकार से करना है, तो यहाँ पर आप जाओगे AITT online examination पे आपको क्लिक करना है और अप्रेंटिसशिप ऑनलाइन एग्जाम में फिर इस पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर जब आप क्लिक करोगे तो इस टाइप से आपके सामने दो ऑप्शन आएंगे। तो यहाँ पे बहुत सावधानी से आपको समझना है, सुनना है कि कहाँ पर क्या क्लिक करना है। जिन बच्चों ने एग्ज़ाम दिया था, फेल हो गए थे, उन बच्चों को यहाँ पे सप्लीमेंट्री में क्लिक करके क्लिक करना है। इसके बाद आपको registration number and DOB fill करने को आपसे मांगेगा, ठीक है। अब जिन बच्चों ने एग्ज़ाम नहीं दिया है, ठीक है, क्या है, जिन बच्चों ने एग्ज़ाम नहीं दिया है या फिर आ, अपने Registration Form नहीं भरा है तो आपको फाइनल पे क्लिक करना है। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, जिन बच्चों ने रजिस्ट्रेशन कर दिया था लेकिन एग्ज़ाम नहीं दिया था तो आपको रजिस्ट्रेशन करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आप रजिस्ट्रेशन करने के लिए आप फाइनल पे क्लिक करेंगे, फाइनल पे अगर आप क्लिक करेंगे, जिन बच्चों ने रजिस्ट्रेशन कर दिया है 110 के बैच के लिए और एग्ज़ाम नहीं दिया उनके लिए हम बता रहे हैं, तो वो जब registration number and DOB यहाँ पर फिल करेंगे तो उनके सामने इस टाइप का ओपन होगा, you have already applied for 110 AITT examination, मतलब कि आपने 110 बैच एग्ज़ाम के लिए आपने जो फॉर्म है वो भर दिया था लेकिन किसी कारणवश आपने एग्ज़ाम नहीं दे पाए थे। वो कारण आपका था एडमिट कार्ड नहीं डाउनलोड होने का कारण था, दूसरा कारण कि सेशनल मार्क्स नहीं अपलोड थे, ये तरह तरह के कारण थे, ठीक है।
इस वजह से आपका एडमिट कार्ड नहीं आया तो आपने एग्ज़ाम नहीं दे पाए या फिर एग्ज़ाम सेंटर दूर था तो आप देने नहीं गए, ठीक है। तो जिन बच्चों ने रजिस्ट्रेशन कर दिया था उन्हें करने की आवश्यकता नहीं है, जो अगर आप करके देखोगे तो ये लिख के आएगा। अब जिन बच्चों को रजिस्ट्रेशन करना है, जिन लोगों भूल गए थे, बहुत ऐसे मैसेज आए थे कि हम रजिस्ट्रेशन नहीं कर पाए, हमें मालूम नहीं चला, तो उन बच्चों के यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर एंड डीओबी डालना है और आपको रजिस्ट्रेशन करना है, ठीक है। तो इससे क्या होगा, आपको फॉर्म भर देना है और वो फॉर्म किस प्रकार का फॉर्म होगा उसकी वीडियो की लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। उस वीडियो को आपको देखना है किस प्रकार से फॉर्म को भरना है, वहाँ पर उस वीडियो को देख के आप आसानी से फॉर्म भर लोगे। वो वीडियो उन बच्चों को देखना है जो 110 बैच का फॉर्म नहीं भरा था, कब अप्रेंटिस उनकी कंप्लीट हुई, उनकी जो 15 अप्रैल तक जिनकी अप्रेंटिसशिप कंप्लीट हो गई थी उन बच्चों को फॉर्म भरना या 15 अप्रैल के पहले, ठीक है। अब यहाँ पे हम और क्लियर कर दें 111 बैच का, तो वो बच्चे यहाँ पर फॉर्म नहीं भर पाएंगे। अगर और यहाँ पर एक स्टूडेंट्स का हमने यहाँ पे चेक किया था, registration registration number and DOB डाला था, तो उनके क्या में ये लिख के आया और उनकी ट्रेनिंग जो है जून में ख़त्म हो रही थी, तो कॉन्ट्रैक्ट इज़ नॉट अप्रूव्ड। तो जो बच्चे ट्रेनिंग कर रहे हैं, जिन बच्चों की ट्रेनिंग 15 अप्रैल के बाद ख़त्म हुई है, वो एक बार अपना ज़रूर यहाँ पे चेक करें क्या ऐसा लिख के आ रहा है। अगर ऐसा लिख के आ रहा है तो आप एक बार अपनी कंपनी से बात करें और अपना कॉन्ट्रैक्ट जनरेट करें। देखिए कॉन्ट्रैक्ट जनरेट क्या होता है, जहाँ से भी आप अप्रेंटिसशिप कंप्लीट करते हैं, जहाँ से आप अप्रेंटिसशिप करते हैं वहाँ पर एक कॉन्ट्रैक्ट जनरेट होता है, कॉन्ट्रैक्ट रजिस्ट्रेशन नंबर एक जनरेट होता है। किसी किसी के यहाँ पहले मंथ में जनरेट हो जाता है, किसी का दसवें मंथ में, किसी में लास्ट में जनरेट होता है। तो वो जब तक जनरेट नहीं होगा तब तक आप Registration Form नहीं भर पाएंगे। ये 111 बैच वालों के लिए बिल्कुल पॉइंट नोट कर लीजिए। तो आपको जो फॉर्म भरने का जो आएगा, कब आएगा, कब आपको फॉर्म भरने का मौका मिलेगा, तो हो सकता है ये जो 110 बैच वाले स्टूडेंट्स हैं ये फॉर्म भरने के बाद आपके लिए भी फॉर्म ओपन हो नवंबर में, हो सकता है, ठीक है। क्योंकि उन्होंने बोला था कि 110 एंड 111 बैच का एग्ज़ाम आपका अक्टूबर नवंबर में होगा, जो अक्टूबर में ना होकर अब दिसंबर में हो सकता है एग्ज़ाम, ठीक है। तो अब 110 111 बैच का एक साथ एग्ज़ाम होता है कि एक ही का होता है, ये देखना है अभी आगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्लियर कर दें 111 बैच का, आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर एंड डीओबी डाल के ज़रूर चेक करें। अगर ऐसा लिख के आ रहा है तो आप अपनी कंपनी से बात करें कि हमारा कॉन्ट्रैक्ट कॉन्ट्रैक्ट जो है वो जनरेट करें जल्दी से। अगर आपका कॉन्ट्रैक्ट जनरेट है तो फिर क्या लिख के आएगा, तो फिर वहाँ पे लिख के आएगा कि आप 15 अप्रैल के आपने बाद में आपने अप्रेंटिसशिप कंप्लीट किया, इस वजह से आप इस फॉर्म को भर नहीं सकते हैं, ये वहाँ पे रेड कलर में लिख के आएगा। अगर ऐसा लिख के आता है तो आपको कोई टेंशन नहीं लेना, जब आपका फॉर्म ओपन होगा तब हम आपको इन्फॉर्मेशन दे देंगे, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट अपडेट था। तो एग्ज़ाम आपका कब होगा, एग्ज़ाम आपका दिसंबर में चांसेस हैं। जो 110 बैच के जो एग्ज़ाम जो बच्चे रह गए थे या किसी कारण नहीं दे पाए थे। 111 बैच का भी हो सकता है अगर उनका रजिस्ट्रेशन जो फॉर्म है वो आ जाए तब, ठीक है। और इसके साथ ही में सेशनल मार्क्स, जो बच्चे 111 बैच में हैं वो अपना सब कुछ ही अपना ध्यान देते रहें, सेशनल मार्क्स वगैरह, ठीक है, वो आपको बात करते रहना है कंपनी से, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। जो भी आपके कमेंट है, जो जो भी आपके डाउट हैं वो आप कमेंट कर दीजिएगा वीडियो के नीचे। तो क्या होगा, अभी नेक्स्ट वीडियो हम और ला, लाएंगे जिसमें कि जो भी आपके डाउट है वो हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही रखते हैं, फिर नेक्स्ट वीडियो में हम आपके डाउट को लेकर आएंगे कि इस फॉर्म से रिलेटेड या एक सौ I T A I T T एक सौ दस और एक सौ ग्यारह से जो भी आपके डाउट है वो हम आपको क्लियर करेंगे, ठीक है। Bye bye, take care.